Hello friends, diet and fitness में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं five days apple diet for weight loss, यानी कि पाँच दिन का जो weight loss ke liye diet किया जाता है सेब खा के ज़्यादातर, वो कैसे किया जाता है। उसी के साथ साथ सैम्पल diet chart भी हम देखने वाले हैं, Side effects इसके देखेंगे, पोषक तत्व भी इसके देखेंगे और आखिर में मैं आपको बताऊंगी कि ये जो डाइट है क्या weight loss में आपको सच में मदद करता है, क्या आपने करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। सबसे पहले तो दोस्तों हम देखते हैं कि क्या होता है ये Apple diet. तो सबसे पहले यहाँ पे Apple diet जो होता है, जैसे कि नाम से ही पता चलता है, ज़्यादातर सेब आपने खाने हैं, लेकिन वो कैसे करना है आपको, फर्स्ट डे पहला दिन जो आपका रहेगा उसमें आपने सिर्फ सेब खाने हैं आपके आहार में, और उसके बाद आगे के दिन जो आएंगे उसमें धीरे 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 बाकी जो चीज़ें हैं आपकी, जैसे हम नॉर्मल डाइट लेते हैं बाकी की चीज़ें खाते हैं, वो धीरे धीरे आप चालू कर सकते हैं। तो दोस्तों कई प्रकार के जैसे फैट डाइट्स आते हैं, मोनो डाइट जिसे कहा जाता है कि सिंगल एक चीज़ खा के ही अपने पूरा डाइट करना है, इसी प्रकार का ये एक मोनो डाइट है। तो अब इसका सैम्पल diet chart मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस प्रकार से ये डाइट फॉलो किया जाता है। तो डे वाइज हम यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहला दिन आपका जो रहेगा, यहाँ पे नाश्ते में आप देख सकते हैं, नाश्ते में आपने दो सेब ले लिए, लंच आपके दोपहर के खाने में वापस से आपने एक या दो सेब ले लिए, और आपका जो डिनर रहेगा यहाँ पे वापस से आपने दो सेब ले लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि पूरा जो आपका पहला दिन है वो सिर्फ और सिर्फ सेब खा के, यानी कि काइंड ऑफ आपका ये फ्रूट डाइट हो जाएगा, और फ्रूट में भी आपने सिर्फ सेब खाना है। तो जैसे एक आध फास्टिंग यानी कि व्रत आपका हो जाता है एक आध दिन का फल खा के, उसी प्रकार से ये पहला दिन आपने करना है। उसके बाद आएगा दूसरा दिन। तो दूसरे दिन यहाँ पे आप देख सकते हैं नाश्ते में आपने एक सेब ले लिया और एक गिलास दूध यहाँ पे ले सकते हो। फिर लंच में भी सबसे पहले यहाँ पे सेब आपने लेना है, लंच में भी, दोपहर के खाने में भी। और फिर ये प्रोटीन का ऑप्शन जैसे हमने रखा, अंडे है या फिर टोफू है, सोया है, मशरूम यहाँ पे आप ले सकते हैं। तो ग्रिल या फिर स्टर फ्राई करके जैसे हम सब्जी बनाते हैं एक आध की, थोड़े से तेल पे सब्जियों को मिक्स करके थोड़ा सा आप फ्राई करते हो, शैलो फ्राई जैसे कहा जाता है, उस प्रकार से यहाँ पे ये जो भी चीज़ आपको पसंद है, यहाँ पे मशरूम है, टोफू है, सोया है, जो आपको चीज़ पसंद है वो यहाँ पे ले सकते हो। यहाँ पे भी आपने सेब यहाँ पे एक ज़रूर लेना है और उसके साथ सलाद भी रहेगा, क्योंकि बहुत बारी ऐसे होता है कि रोटी वगैरह आप नहीं खा रहे हो या ये टाइम पे, तो भूख लगने की यहाँ पे पॉसिबिलिटी होती है थोड़ा, तो उसे कम करने के लिए थोड़ा सा सलाद अच्छे से आपने रॉ सलाद यहाँ पे लेना है। उसके बाद डिनर की अगर हम बात करें, रात के खाने की अगर हम बात करें, तो यहाँ पे लो फैट कर्ड दही है, सलाद है, सब्जी है, ऐसे पदार्थ आप डाइट में ले सकते हैं।
अब बढ़ते हैं हमारे तीसरे दिन की तरफ। तो तीसरे दिन का नाश्ता आप देखेंगे तो एक सेब हो गया, एक अंडा हो गया। तो अंडे का ऑमलेट है, भुर्जी है या फिर सैंडविच अगर आप बना के लेना चाहते हो, बॉइल्ड एग उबला हुआ अंडा लेना चाहते हो तो वो भी यहाँ पे चलेगा। फिर लंच, दोपहर के खाने में रोटी है, दाल है, सलाद है, ऐसी चीज़ें लेके वापस से एक सेब आपने यहाँ पे भी लेना है। तो आप देख सकते हैं कि पहला दिन हमने सिर्फ सेब लेके किया है पूरा, लेकिन उसके बाद भी आपके जो मेन मुख्य मील्स है यहाँ पे उसमें एक सेब यहाँ पे ज़रूर लेना है। और ऐसे भी कहा जाता है कि ख़ास तौर पे खाने की शुरुआत करने से पहले आपने ये सेब लेना है। फिर डिनर की बात करें तीसरे दिन की तो चिकन है, मछली है, यहाँ पे वापस से आपका कोई भी एक प्रोटीन का ऑप्शन आ गया जो कि आप ले सकते हैं। चौथे दिन के डाइट में अगर आप देखो तो नाश्ते में एक सेब है, उसके साथ नारियल पानी है, या फिर अगर आपको पसंद है तो आपने ग्रीन टी ले लिया, हर्बल टी ले लिया तो भी यहाँ पे चलेगा। लेकिन थोड़ा सा एक सेब आप पूरा लेके उसके बाद जितनी भी आपको भूख हो उस हिसाब से आप ये ले सकते हैं। उसी के साथ साथ अगर आपको थोड़ी ज़्यादा भूख लगती है तो जैसे कि पिछला वाला हमारा ऑप्शन था अंडे का, तो अंडा भी यहाँ पे आप ले सकते हैं। फिर लंच में रोटी हो गई, सोया की सब्जी है और छाछ है, तो यहाँ पे आपका प्रोटीन का इंटेक वापस से आ जाएगा। छाछ है या फिर दही है, ऐसी चीज़ें अगर आप लेते हो तो प्रोटीन भी आ गया। और इवनिंग स्नैक, शाम को अगर आपको छोटी भूख लगती है तो ऐसे समय पे भी आप वापस से नारियल पानी है, फलों के जूस है या फिर ग्रीन टी है, ये सब ले सकते हैं। अब बात करेंगे चौथे दिन के डिनर की, तो डिनर में रात के खाने में चिकन सूप है, मटकी है, राजमा है, ऐसे बेसिकली जो स्प्राउट्स होते हैं वो आपने यहाँ पे लेने हैं। कोई भी जो भी आपको पसंद है, मूंग अगर आपको लेना पसंद है मूंग भी ले सकते हैं। अब बात करेंगे पाँचवें यानी कि इस डाइट के आखिरी दिन की। तो वैसे देखा जाए तो दोस्तों पहले दिन के अलावा बाकी का जो डाइट होता है, बाकी चारों दिनों का डाइट अगर आप ऑब्जर्व करते हो तो काफ़ी बैलेंस्ड है, और जैसे हम नॉर्मल खाना खाते हैं, रेगुलर खाना खाते हैं वैसा ही है, लेकिन टिपिकल weight loss का डाइट कि आपने प्रोटीन अच्छे से रखना है, सलाद अच्छे से रखना है ताकि आपको वज़न कम करने के लिए ये मदद करे। तो पाँचवें दिन के डाइट में अगर आप देखें तो नाश्ते में एक सेब आपने कंटिन्यू रखना है। सैंडविच यहाँ पे आप ले सकते हो, पनीर सैंडविच हो गया या फिर रेगुलर जो सब्जी डाल के हम सैंडविच बनाते हैं ककड़ी टमाटर वाला, वो भी ले सकते हैं। लंच में सूप सलाद है और एक सेब है, ये आपने लेना है। और डिनर में अगर हम देखें तो पनीर, चिकन, मूंग दाल, बेसिकली यहाँ पे वापस से आपका एक कोई भी प्रोटीन का ऑप्शन आ गया, ये आपने यहाँ पे लेना है। तो कुछ इस प्रकार से पाँच दिन का Apple diet या फिर सेब वाला डाइट फॉलो किया जाता है। इस प्रकार से आपने ऑप्शंस यहाँ पे रखने हैं डाइट में। अब देखते हैं कि पोषक तत्व इससे आपको क्या मिलते हैं।
तो सबसे पहले तो दोस्तों 100 ग्राम एप्पल, 100 ग्राम अगर आप सेब लेते हो तो उसमें बहुत ही कम कैलोरी, लगभग सिर्फ 50 कैलोरी इतना ही पाया जाता है। तो इसी के कारण से ये weight loss के लिए आपको मदद करता है। फिर फाइबर भी काफ़ी अच्छी मात्रा में यहाँ पे आपको मिलता है, 2.5 ग्राम, 2.5 ग्राम यहाँ पे फाइबर आपको मिलता है। और दूसरी चीज़, नेचुरल शुगर से ये भरपूर होता है। कोई भी आप सेब अगर आप देखो तो थोड़ा मीठा क्रंची सा उसका टेस्ट होता है। तो नेचुरल शुगर के कारण ही क्या हो जाता है, आपको बाकी चीज़ें जो स्वीट क्रेविंग्स आती है या फिर बहुत ज़्यादा भूख लगती है कभी-कभार, वो कहीं ना कहीं टेंडेंसी शरीर की हमारी कम हो जाती है। और उसी के कारण से क्या होता है, आप कम खाना खाओगे, मीठा वगैरह चीज़ें कम खाओगे क्योंकि आप एप्पल खा रहे हो। ये भी आप कर सकते हो कि कभी मीठा खाने की इच्छा भी हुई तो भी आपने एप्पल ले लिया, क्योंकि काफ़ी वैसे देखा जाए तो मीठी टेस्ट होती है सेब की। तो ऐसे कर करके फिर ओवरऑल आपको अगर देखो तो ये वज़न कम करने के लिए डाइट इसी प्रकार से फाइबर कंटेंट, लो कैलोरी, इसी प्रकार से ये मदद करता है। उसी के साथ साथ पोटेशियम की भी काफ़ी अच्छी मात्रा सेब में यहाँ पे पाई जाती है। तो ये तो बात रही पोषक तत्वों की, लेकिन क्या ये डाइट सच में आपको मदद करेगा, क्या ये डाइट सच में काम करेगा, ये अब हम देखते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे मैंने बताया, सबसे पहला कारण है भूख कम करने के लिए आपको ये मदद करेगा। इसका जो फाइबर कंटेंट है सेब में जो पाया जाता है उसके कारण से डिटॉक्सिफिकेशन, बॉडी का क्लीनिंग जो होता है उसके लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा मदद कर, करता है। तो इन दो कारणों की वजह से खास तौर पे आपको वज़न में फ़र्क दिखाई देगा। अगर आप स्ट्रिक्टली अच्छे से फॉलो करते हो तो वज़न में आपको लगभग 2 से 2.5 किलो यहाँ पे 5 दिन में डिफरेंस दिखाई देता है, बहुत सारे लोगों को दिखाई देता है। लेकिन यही होता है कि आप कितना फॉलो करते हो। अगर आपकी ओवरऑल लाइफस्टाइल ऑलरेडी हेल्दी है तो कैसे हो जाता है कि ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं होता। जो लोग अपने आहार में चावल ले रहे हैं, बाहर का खाना खा रहे हैं, ऐसे लोग अगर ये वाला डाइट फॉलो करें तो 5 दिन में रिजल्ट आपको दिखाई देगा। लेकिन वो रिजल्ट भी ऐसे रहेगा कि ज़्यादातर डिटॉक्सिफिकेशन की वजह से पानी का वज़न शरीर से कम हो जाता है और एक्चुअल फैट लॉस कोई 5 दिन में 2 किलो या फिर 2.5 किलो नहीं होता है। तो इसीलिए ये थोड़ा सा सोचना यहाँ पे बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो इसी के साथ साथ दोस्तों इस डाइट के Side effects के बारे में भी हम अब हम बात कर लेते हैं। तो Side effects में सबसे पहले तो वीकनेस आ सकता है, नींद आ सकती है, काम करते समय कभी-कभार ऐसे हो जाता है बहुत नींद आती है, बहुत थकान होती है, वो हो सकता है। और सिर दर्द, क्योंकि आप वैसे देखा जाए तो ये एक प्रकार का कैलोरी रेस्ट्रिक्टेड डाइट ही है। तो कैलोरी रेस्ट्रिक्टेड डाइट पे जाने के बाद कभी-कभार ऐसे होता है कि सिर दर्द हो रहा है, वो ऐसे डाइट का महसूस होता है, आपको भूख लग रही है, सिर दर्द हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें भी हो सकती है। तो अब देखते हैं मेरा क्या कहना है इस डाइट के बारे में। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगी, बैलेंस रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। यानी कि जैसे मैंने अभी कहा कि वैसे देखा जाए तो डाइट काफ़ी बैलेंस्ड है, प्रोटीन अच्छी मात्रा में हम ले रहे हैं, सलाद हम ले रहे हैं, फाइबर ले रहे हैं, सेब से भी हमें फाइबर मिल रहा है। रोटी या फिर कार्ब्स का जो इंटेक है वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं डाइट में कम किया गया है, जो कि आइडियली हेल्दी तरीके से देखा जाए तो रिकमेंडेड नहीं है। कार्ब्स भी ज़रूरी होते हैं हमारे शरीर के लिए, जैसे कि आपका चावल हो गया, रोटी हो गया, ये सारी चीज़ें। लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा अगर आप बैलेंस करते हो तो ये डाइट weight loss के लिए आपको मदद यहाँ पे ज़रूर करेगा। दूसरा है, पहले दो दिन आपने पानी पीना काफ़ी ज़रूरी है, अच्छे से पानी का इंटेक आपने यहाँ पे रखना है। क्यों? क्योंकि डिटॉक्सिफिकेशन हो रहा है कहीं ना कहीं बॉडी से जो टॉक्सिन्स होते हैं वो कहीं ना कहीं बाहर हट रहे हैं, तो इसी के कारण से पानी का इंटेक बढ़ाओगे तो उतना टॉक्सिन्स फ्लश आउट होने के लिए आपको मदद होगी। लेकिन येस, कैसे हो जाता है, पाँच दिन का ही डाइट है तो ऐसे नहीं है कि चलो मैंने पाँच दिन ये डाइट फॉलो किया उसके बाद मैंने वापस से पूरा चिप्स है, कोल्ड ड्रिंक्स है, जंक फूड है, ये सब खाना चीज़ें चालू कर दिया, ये हमें नहीं चाहिए। तो अगर आपको फॉलो करना है, आप कंसिस्टेंसी रख पाओगे कि हाँ मुझे थोड़ा सा लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन ही यहाँ पे करना है, मुझे हेल्दी तरीके से ही रहना है, तो बाकी कुछ चीज़ें खाने से अच्छा है आप एक सेब आपके नाश्ते में खा लो, सेब के साथ साथ बाकी की चीज़ें भी आप ऐड कर सकते हो। तो इस प्रकार से थोड़ा बैलेंस रख के अगर आप करते हो तो ये डाइट कहीं ना कहीं आपको मदद ज़रूर करेगा। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, एक्सरसाइज भी ज़रूरी है यहाँ पे। ऐसे नहीं है कि सिर्फ मैंने डाइट कर लिया और चलो मेरा काम हो गया, ऐसे नहीं होगा। weight loss के रिजल्ट आपको दिख भी जाएंगे शायद, लेकिन बाद में वो धीरे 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 वापस बढ़ने भी लगेगा। तो इसी के कारण से दोस्तों ऐसे नहीं है कि चलो पाँच दिन का apple diet करते हैं, वज़न कम कर लेते हैं और हमारा काम हो जाएगा, ऐसे कभी भी नहीं होता है। तो अगर आप हेल्दी हो, लाइक आपको कोई मेडिकल कंडीशन नहीं है, तो ऐसे समय पे आप थोड़ा सा ट्राई करना चाहते हो, weight loss को बूस्ट देना चाहते हो, तो पाँच दिन का डाइट आप ट्राई ज़रूर कर सकते हो। लेकिन जैसे मैंने कहा, बैलेंस थोड़ा सा रखना यहाँ पे ज़रूरी है। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.